Dear students, today I am going to discuss about uh, classification of colloids. हम पढ़ रहे हैं कोलाइड का वर्गीकरण और पिछले कई दिनों से हम कोलाइड पर चर्चा कर रहे हैं। आज हम परिक्षिप्त प्रावस्था के कणों के आधार पर कोलाइड का वर्गीकरण पढ़ेंगे, यानी कि जो डिस्पर्स्ड फेज होती है उस डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल्स का साइज क्या है, इस बेस पर जो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं वो थ्री कैटेगरी में कैटेगराइज किए गए हैं, तीन कैटेगरी में बांटे गए हैं। तो जो पहली कैटेगरी है वो है बहु आणविक कोलाइड, या इसे हम इंग्लिश में बोलते हैं मल्टी मॉलिकुलर Colloids. अब मल्टी का मतलब होता है बहुत से और मॉलिक्यूल का मतलब होता है अणु। तो जब बहुत सारे छोटे-छोटे अणु या बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स आपस में जुड़कर कोलाइडल शेप के पार्टिकल का क्या करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं, तो इस तरह का सॉल्यूशन क्या कहलाता है, बहु आणविक कोलाइड कहलाता है, मल्टी मॉलिकुलर Colloids कहलाता है। इसको हम और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं कि मान लीजिए आपके पास एक कोलाइडल सॉल्यूशन है और उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं। अब जब ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स आपस में वीक वांडरवाल फोर्स द्वारा एसोसिएट हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे और उनका साइज जो है वो कोलाइडल रेंज में आ जाएगा, कोलाइड पार्टिकल की रेंज में आ जाएगा, एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं जो छोटा पार्टिकल्स था उसका शेप साइज कोलाइडल पार्टिकल के शेप साइज के बराबर नहीं था, लेकिन ऐसे कई सारे पार्टिकल्स जब आपस में मिल गए तो वो कोलाइडल पार्टिकल की रेंज में आ गए। तो जब इस तरह के कई सारे कण किसी सॉल्यूशन के अंदर मिलते हैं तो इस तरह का solution multi molecular colloidal solution कहलाता है। अब आप समझ गए होंगे कि मल्टी मॉलिकुलर कोलाइडल सॉल्यूशन का मतलब है ऐसा सॉल्यूशन जिसमें जो कोलाइड पार्टिकल्स होते हैं वो भी बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बने होते हैं, मल्टी मॉलिकुलर कोलाइडल सॉल्यूशन कहलाते हैं, बहु आणविक कोलाइडल विलयन कहलाते हैं। और इसके एग्जाम्पल जो आपको ध्यान रखना है वो है गोल्ड सॉल, सिल्वर सॉल, है ना। तो और भी जो मेटलिक सॉल होते हैं वो इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं। दूसरा है बृहद आणविक कोलाइड यानी मैक्रोमोलिकुलर Colloids. अब मैक्रोमोलिकुलर Colloids में क्या होता है कि यहाँ पर जो कोलाइडल सॉल्यूशन बनेंगे, यहाँ पर जो भी कोलाइडल सॉल्यूशन बनेंगे उनमें जो पार्टिकल्स होंगे वो अपने आप में ही वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर की रेंज में होंगे, यानी जो पार्टिकल्स होंगे वो खुद ही वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर की रेंज में होंगे, वो खुद कई सारे छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर नहीं बने होंगे। तो ऐसे कोलाइडल सॉल्यूशन जिनमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं, उनका साइज बड़ा होता है, एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच में होता है और ये सभी प्रकार के प्राकृतिक और कृत्रिम बहुलक हो सकते हैं, नेचुरल और सिंथेटिक पॉलीमर हो सकते हैं और कंपैरेटिवली ये ज़्यादा स्टेबल होते हैं। यदि हम मल्टी मॉलिकुलर कोलाइडल सॉल्यूशन से कंपेयर करें तो उनकी कंपैरिजन में ज़्यादा स्टेबल होते हैं। अब ये नेचुरल पॉलीमर भी हो सकते हैं और सिंथेटिक पॉलीमर भी हो सकते हैं। अब पॉलीमर तो आप जानते ही हैं, टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा कि बहुत सारे मोनोमर जब आपस में जुड़ जाते हैं तो पॉलीमर का फॉर्मेशन होता है। जैसे एथिलीन के आपस में कंबाइन होने से पॉलीएथिलीन बन जाता है, ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स के आपस में जुड़ने से स्टार्च बन जाता है। स्टार्च जानते ही हैं, आलू और चावल में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है। सेलुलोज भी स्टार्च की तरह ही होता है और नाइलॉन सिक्स सिक्स के नाम आपने सुने होंगे, पॉलीथीन और आपका पॉलीविनाइल क्लोराइड, नाइलॉन, ये ऐसे फाइबर हैं, ऐसे प्लास्टिक्स हैं जो कारखानों में तैयार किए जाते हैं, तो ये भी पॉलीमर हैं। जैसे पॉलीथीन जो है वो एथीन के कई सारे मॉलिक्यूल्स के आपस में जुड़ने से बनती है। नाइलॉन सिक्स सिक्स भी हेक्सामेथिलीन डायमीन और एडिपिक एसिड के आपस में कंबाइन होने से बनते हैं। तो ये सारे के सारे, अभी हम यहाँ पॉलीमर के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, उसके लिए तो हमें अलग से ही एक चैप्टर पढ़ना है ना। तो ये सारे ऐसे पॉलीमर जो हमें नेचर से प्राप्त होते हैं नेचुरल पॉलीमर कहलाते हैं, जैसे प्रोटीन है, स्टार्च, सेलुलोज है। और ऐसे पॉलीमर्स जो कारखानों में तैयार किए जाते हैं, फैक्ट्रीज में प्रिपेयर किए जाते हैं, वो सिंथेटिक पॉलीमर्स कहलाते हैं। इनका मॉलिकुलर जो वेट होता है, मॉलिकुलर मास जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और इनमें जो मोनोमर्स होते हैं उनका नंबर बहुत ज़्यादा होता है, मैक्रोमोलिकुलर Colloids कहलाते हैं। और यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे कुछ फ़ोटोज़ देख रहे होंगे, यहाँ पर कुछ पॉलीमर्स दिए गए हैं, कुछ कंटेनर्स हैं, प्लास्टिक कंटेनर्स हैं, बच्चों के टॉय हैं, कुछ पाइप हैं। और एक और आप देख रहे होंगे कि कुछ दूध जैसा पदार्थ आपको दिख रहा है। तो ये केरला में बहुत बड़े-बड़े वृक्ष पाए जाते हैं रबर के, जिनके स्टेम में कट लगाकर एक मिल्की सॉल्यूशन बाहर निकाला जाता है, जिसे लेटेक्स कहते हैं। और ये लेटेक्स रबर का कोलाइडल सॉल्यूशन होता है, नेचुरल पॉलीमर है। ह्यूमन बॉडी में, क्रीचर्स की बॉडी में प्रोटीन तो पाया जाता है, नेचुरल पॉलीमर है। तो कुल मिला के ये ध्यान रखें कि ऐसे कोलाइडल सॉल्यूशन जिनमें जो पार्टिकल्स होते हैं उनका जो शेप और साइज होता है वो कैसा होता है, मैक्रो होता है, बड़ा होता है, वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर की रेंज में होता है, मैक्रोमोलिकुलर कोलाइड कहलाते हैं, मैक्रोमोलिकुलर कोलाइडल सॉल्यूशन कहलाते हैं। चलिए और आगे बढ़ते हैं। जो थर्ड कैटेगरी है वो है संगुणित कोलाइड की, एसोसिएटेड Colloids की। अब इसकी डेफिनेशन जो है उसको थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे कि ऐसे कोलाइडल सॉल्यूशन जो लो कंसंट्रेशन पर इलेक्ट्रोलाइट की तरह व्यवहार करते हैं, कम सांद्रता पर विद्युत अपघट्य की तरह व्यवहार करते हैं। कम सांद्रता तो समझते हैं, कम मात्रा में एक विद्युत अपघट्य की एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव करते हैं। अब आप इलेक्ट्रोलाइट तो जानते ही होंगे, ऐसे सॉल्ट जो वाटर में डिसॉल्व होने पर अपने अपने आयनों में डीकम्पोज हो जाते हैं, आयोनाइज्ड हो जाते हैं, जो वाटर सॉल्यूशन में या मेल्ट फेज में, पिघली हुई अवस्था में अपने अपने आयनों में डीकम्पोज हो जाते हैं, क्या कहलाते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स। इलेक्ट्रोलाइट्स दरअसल दो वर्ड से मिलकर बना है, इलेक्ट्रो और लाइट्स। इलेक्ट्रो यानी विद्युत मान सकते हैं, विद्युत धारा, और लाइट्स यानी अपघटित। जो विद्युत धारा प्रवाहित करने के लिए अपने आयनों में टूट जाएं, क्या कहलाते हैं? Electrolytes. For example NaCl, NaCl Na positive और Cl negative में टूट जाता है, एक अच्छा इलेक्ट्रोलाइट्स है। तो बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, लेकिन हम सबसे सिंपल की बात कर रहे हैं NaCl की। तो कुछ कोलाइडल विलयन ऐसे होते हैं जिनमें जो आपकी डिस्पर्स्ड फेज है, यदि उसका कंसंट्रेशन कम है तब तो वो सॉल्यूशन जो है, उस सॉल्यूशन के अंदर जो डिस्पर्स्ड फेज है वो एक इलेक्ट्रोलाइट्स की तरह बिहेव कर रही है। लेकिन यदि हमने कंसंट्रेशन क्या कर दिया, बढ़ा दिया, तो वही इलेक्ट्रोलाइट्स के जो आयन हैं, जो पार्टिकल्स हैं, वो आपस में जुड़कर को एसोसिएटेड हो जाते हैं, आपस में जुड़कर संगुणित हो जाते हैं, एक संगुणित संरचना वाला पार्टिकल फॉर्म कर लेते हैं और वो पार्टिकल वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर की रेंज में आ जाता है। तो उस पार्टिकल्स को हम बोलने लगते हैं मिशेल। और जब किसी कोलाइडल विलयन में ऐसे बहुत सारे मिशेल बन जाते हैं तो वो कोलाइडल सॉल्यूशन भी मिशेल कोलाइडल सॉल्यूशन कहलाने लगते हैं। जिस कंसंट्रेशन पर डिस्पर्स्ड फेज की जिस कंसंट्रेशन पर मिशेल का फॉर्मेशन हो रहा है वो कंसंट्रेशन सीएमसी कहलाती है, क्रिटिकल मिशेल कंसंट्रेशन, क्रांतिक मिशेल सांद्रता कहलाती है। और जिस ताप पर मिशेल का निर्माण हो रहा है वो टेम्परेचर, वो ताप क्राफ्ट ताप कहलाता है, क्राफ्ट टेम्परेचर कहलाता है। मिशेल में हंड्रेड मॉलिक्यूल्स तक हो सकते हैं। और साबुन जब वाटर में डिज़ोल्व होता है तो ऐसा माना गया है कि उसका कंसंट्रेशन की value ten to power minus three mole litre inverse होती है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो ऐसे कोलाइडल विलयन जिसमें जो डिस्पर्स्ड फेज है लो कंसंट्रेशन पर तो वो इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव कर रही है, लेकिन यदि कंसंट्रेशन बढ़ा दी गई है तो डिस्पर्स्ड फेज के पार्टिकल्स आपस में एसोसिएटेड हो जाते हैं और कोलाइड पार्टिकल का फॉर्मेशन करने लगते हैं। तो इस तरह का सॉल्यूशन कहलाता है मिशेल या संगुणित कोलाइडी विलयन कहलाता है। और इसका सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल है वो है सोप या साबुन। तो यहाँ दिखाए गए हैं कि ये आपका दिख रहा होगा आपको कि यहाँ पर गोल्ड का एक सॉल्यूशन है और गोल्ड सॉल्यूशन का एक एग्जांपल है, मल्टी मॉलिकुलर कोलाइडल सॉल्यूशन का है। फिर ये कुछ नए सिंथेटिक पॉलीमर है, फॉर्म दिया गया है, तो ये हमने मैक्रोमोलिकुलर कोलाइडल में पढ़ा था। और मिशेल, मिशेल का फॉर्मेशन कौन करता है? साबुन करता है। अभी हम और आगे देखेंगे कि कैसे करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम थोड़ी सी बात सोप की करते हैं कि साबुन क्या होती है और कैसे मिशेल का फॉर्मेशन करती है। तो आपके जो सोप होते हैं, जो साबुन होती है, आपकी जो सोप होती है वो फैटी एसिड के सोडियम या पोटेशियम साल्ट होते हैं, कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट होते हैं। अब ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि कार्बोक्सिलिक एसिड किन्हें कहते हैं, जिनमें C O O H functional group हो, कार्बोक्सिलिक अम्ल कहलाते हैं। अब जब किसी कार्बोक्सिलिक अम्ल से हम H plus को अलग कर देते हैं तो बचा हुआ जो भाग है वो कार्बोक्सिलेट आयन कहलाता है। और जब इस कार्बोक्सिलेट आयन में हम या तो सोडियम जोड़ देते हैं या पोटेशियम आयन जोड़ देते हैं तो बन जाता है कार्बोक्सिलिक एसिड का सोडियम सॉल्ट या कार्बोक्सिलिक अम्ल का पोटेशियम सॉल्ट। तो जो सोप होते हैं वो कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट होते हैं। लेकिन ध्यान रखें रहे, फैटी एसिड के सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट भी कह सकते हैं। अब सवाल ये उठा कि इनको फैटी एसिड क्यों बोलते हैं। कार्बोक्सिलिक एसिड जो होते हैं एलिफेटिक मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड, एलिफेटिक यानी जो एल्किल ग्रुप होगा वो एलिफेटिक होगा। मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल का मतलब है एक ही कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ा होगा। तो जो एलिफेटिक मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल होते हैं उन्हें हम फैटी एसिड कहते हैं। फैटी यानी फैट वाले एसिड, यानी कि जो क्रीचर्स की, जो ह्यूमन ह्यूमन बॉडी से या प्लांट बॉडी से मिलेंगे, उनकी फैट से मिलेंगे, कौन से एसिड कहलाते हैं? फैटी एसिड कहलाते हैं। अब सवाल ये उठा कि सोप क्या है। तो अभी बात की कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट क्या कहलाते हैं? सोप। लेकिन ध्यान रहे जो आपका एल्किल ग्रुप है उसमें नंबर ऑफ कार्बन ज़्यादा होना चाहिए तभी सोप बनेगा। जैसे कि C fifteen H thirty one C O O N A या C seventeen H thirty five C O O K. तो यहाँ देख रहे हैं आप नंबर ऑफ कार्बन कितना है, फिफ्टीन, पंद्रह, और हाइड्रोजन कितने, इकतीस, तो पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस। यहाँ देखिए सेवनटीन, सत्रह कार्बन है, सत्रह दूनी चौंतीस और एक पैंतीस। तो कार्बन से हाइड्रोजन डबल करके एक प्लस कर देना है, ऐसे याद रख सकते हैं। तो जब नंबर ऑफ कार्बन फिफ्टीन होंगे तो उसको हम बोलते हैं पॉमिटिक एसिड।
और जब नंबर ऑफ कार्बन 17 होंगे तो हम बोलेंगे स्टेरिक एसिड। अब पॉमेटिक और स्टेरिक एसिड तो तब तक थे जब तक यहाँ एच लगा हुआ था, लेकिन जब हमने एच हटा करके सोडियम या पोटेशियम जोड़ दिया तो अब ये पॉमेटिक एसिड का बचा हुआ भाग क्या कहलाता है? पॉमेट। स्टेरिक एसिड का बचा हुआ भाग क्या कहलाता है? स्टेरेट। और पॉमेट में सोडियम जोड़ दिया तो कहलाएगा सोडियम पॉमेट, और स्टेरेट में पोटेशियम जोड़ दिया तो कहलाएगा पोटेशियम स्टेरेट। तो बात समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से चलते हैं कि फैटी एसिड क्या होते हैं। जो जंतु और वनस्पतियों की वसाओं से, उनके फैट से मिलते हैं, फैटी एसिड कहलाते हैं। यहाँ पर फार्मिक एसिड एक एग्जाम्पल दिया है, सब जानते हैं फार्मिक एसिड फार्मिका वर्ड से बना है, लैटिन भाषा का वर्ड है। वो फार्मिका का मतलब होता है रेड आंट, लाल चींटियाँ। लाल चींटियों में पाए जाने वाला एसिड है, इसलिए इसको फार्मिक एसिड बोलते हैं। ऐसे एसिटिक एसिड का जो फार्मूला है वो क्या है? C H three C O O H. Acetic acid है क्योंकि ये एसिटम में पाया जाता है, एसिटम मतलब सिरका। तो साबुन की बात करें तो हमने पहले ही बात की है कि साबुन में नंबर ऑफ कार्बन कितना होता है ज़्यादा। यहाँ देखो साबुन का सोडियम स्टेरेट दिया है, C seventeen H thirty five C O O N A soap है। फिर दिया है C fifteen H thirty one C O O K potassium formate, पता है पंद्रह कार्बन होंगे तो पॉमेट बोलेंगे। इसी तरह देखिए C fifteen H thirty one C O O N A sodium formate बोल रहे हैं। C seventeen H thirty one C O O K को हम पोटेशियम स्टेरेट बोल रहे हैं। तो ध्यान रहे पंद्रह कार्बन को, पंद्रह वाले कार्बन को पॉमेटिक एसिड कहा जाता है, एच हटाया जाता है तो पॉमेट बन जाता है, सोडियम जोड़ देते हैं सोडियम पॉमेट, पोटेशियम जोड़ देंगे पोटेशियम पॉमेट। तो कुल मिला के जो साबुन होती हैं वो कार्बोक्सिलिक अम्ल के, कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम या पोटेशियम सॉल्ट होते हैं। परंतु ये ध्यान रखने वाली बात है कि जो कार्बोक्सिलिक अम्ल आप ले रहे हैं उसमें जो नंबर ऑफ कार्बन है वो कैसा होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, तब जाकर हम उसको क्या कहेंगे, साबुन कहेंगे। अब साबुन कैसे काम करता है इस पर बात करते हैं। तो हमें पता है कि ये एक मान लीजिए सोप है, R C O O N A. अब इस सोप को हमने कपड़े पर लगाया तो इसमें दो भाग हैं, इसके दो पार्ट हैं, एक आर वाला पार्ट है और एक सी ओ ओ एन ए वाला पार्ट है। अब होता क्या है कि जैसे ही साबुन को कपड़े पर लगाया जाता है तो इसके जो एन ए पॉजिटिव वाला पार्ट है ये तो पानी में जाकर डिज़ोल्व हो जाता है। अब बचा क्या? अब बचा आर वाला पार्ट और सी ओ ओ माइनस वाला पार्ट। एन ए प्लस गया इसलिए ये माइनस वाला पार्ट, इसको हम कार्बोक्सिलेट आयन बोल सकते हैं। तो कार्बोक्सिलेट आयन में अब दो चीज़ें हैं, एक आर है और एक सी ओ ओ माइनस चार्ज है वाला पार्ट है। अब इनमें से एक तो है जल स्नेही और एक है जल विरोधी।
एक जल स्नेही है, एक जल विरोधी है। तो जल स्नेही को हम क्या बोल सकते हैं? हाइड्रोफिलिक। और जल विरोधी को क्या बोल सकते हैं? हाइड्रोफोबिक। तो एक हाइड्रोफिलिक पार्ट है और एक हाइड्रोफोबिक पार्ट है। अब हमें पता है कि वाटर पर H positive होता है और OH नेगेटिव होता है, यानी वाटर पर पोल्स हैं, ध्रुव हैं, और सोप पर भी एक पार्ट पर क्या है? ध्रुव है। तो इसका माइनस इसके प्लस से अट्रैक्ट होगा, तो ये वाटर की तरफ अट्रैक्ट होगा, इसलिए हम कहेंगे हाइड्रोफिलिक है, जल स्नेही है। लेकिन इस पर कोई चार्ज नहीं है, इसलिए ये सोप से क्या होगा? आकर्षित नहीं होगा, तो हम इसको कहेंगे जल विरोधी भाग, हाइड्रोफोबिक। अब इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि साबुन जो होते हैं R C O O minus और एन ए प्लस होते हैं। एन ए प्लस जाकर पहले ही पानी में डिसॉल्व हो जाता है, आपके पास कार्बोक्सिलेट आयन बचता है। अब कार्बोक्सिलेट आयन में जो निगेटिव वाला पार्ट है वो तो वाटर की तरफ अट्रैक्ट होता है, लेकिन जो आर वाला पार्ट है वो वाटर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होता। तो दो सिरे बन गए हैं, एक जल स्नेही, एक जल विरोधी, एक हाइड्रोफिलिक और एक हाइड्रोफोबिक। अब आगे क्या होता है वो और देखें कि मान लीजिए किसी कपड़े पर लगी है गंदगी और आपने लगाई है सोप, तो ये जो छोटे-छोटे सोप के पार्टिकल्स थे ये तो इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव कर रहे थे, माइनस और प्लस में टूट रहे थे, लेकिन जब कपड़े पर लगाया गया तो हो गया क्या कि एन ए प्लस चले गए पानी के अंदर, और जो R C O O minus वाला पार्ट था उसका सी ओ ओ माइनस वाला पार्ट तो वाटर की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, तो वो वाटर की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा। चारों तरफ क्या है? पानी है। ये देखिए आप, ये चारों तरफ माइनस वाला है जो कि वाटर की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, वाटर की तरफ इंडिकेट हो गया। और जो आर वाला पार्ट था वो कहाँ पहुँच गया? बीच में पहुँच गया, धूल मिट्टी से चिपकने पहुँच गया, क्योंकि पानी से तो वो विरोध कर रहे हैं। अब उस धूल मिट्टी की गंदगी को कई सारे आर वाले सिरों ने क्या कर लिया? घेर लिया है। और जो सी ओ ओ माइनस वाले पार्ट थे वो वाटर की तरफ चले गए हैं। ऐसा कभी-कभी ऐसा भी कह दिया जाता है कि जो सोप है उसका ये वाला जो पार्ट है इसको हम हेड कह देते हैं, ये वाला हेड है और ये वाला है टेल। तो देख रहे हैं हेड किसकी तरफ जा रहा है? वाटर की तरफ, लेकिन टेल वाटर की तरफ नहीं जा रहा है। तो जो हेड वाला सिरा है वो वाटर की तरफ होगा और टेल वाला जो होगा धूल मिट्टी को चारों तरफ से क्या कर लेगा? घेर लेगा। इस तरह एक को एसोसिएटेड संरचना स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाएगा, जिसे हम क्या कहेंगे? मिशेल। जिसे हम क्या कहेंगे? मिशेल कहेंगे। अब सोचिए कि इस तरह की मिसेल कई सारी बन जाएं एक सॉल्यूशन के अंदर ये धूल मिट्टी के क्या थे, कण थे, और कई सारी मिशेल का फॉर्मेशन यहाँ पर हो गया है, कई सारी मिशेल बन गई हैं। तो अब इस कोलाइडल सॉल्यूशन को भी हम क्या कहेंगे, मिशेल ही कहेंगे। तो आपने देखा कि साबुन का एक पार्टिकल एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव कर रहा था, लेकिन जब कंसंट्रेशन बढ़ा तो धूल मिट्टी के कणों को साबुन के बहुत सारे पार्टिकल्स ने घेर कर कई सारी मिशेल्स का फॉर्मेशन कर लिया। तो प्रत्येक पार्टिकल कहला रहा है मिशेल पार्टिकल और ये कोलाइडल सॉल्यूशन कहला रहा है मिशेल कोलाइडल सॉल्यूशन। तो अब देखिए यहाँ पर दिया है कि साबुन के दो पार्ट हैं, ये देखिए आप, एक जल विरोधी हाइड्रोफोबिक, एक जल स्टोही स्नेही हाइड्रोफिलिक। पानी में घोला तो देखो जल विरोधी कहाँ जा रहा है, वाटर से दूर जा रहा है, जल स्नेही कहाँ जा रहा है, वाटर की तरफ जा रहा है। धूल साबुन का ये पार्ट भी बताया गया है कि एक पार्ट टेल होता है, एक हेड होता है। हेड के ऊपर नेगेटिव चार्ज, इसलिए वाटर की तरफ अट्रैक्ट होगा, और टेल वाले आर वाला सिरा होता है, ये वाटर की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा। जैसे ही चिकनाई पर साबुन लगाई जाएगी तो जो हेड वाले सिरे हैं जो कि वाटर की तरफ अट्रैक्ट होते हैं वो वाटर की तरफ चले जाएंगे, इंगित हो जाएंगे, और जो वाटर से अट्रैक्ट नहीं होते वो धूल मिट्टी को चारों तरफ से घेर कर काय का फॉर्मेशन कर लेंगे, मिशेल का। तो एक सॉल्यूशन के अंदर जब कई सारी मिशेल बन जाएंगी तो फिर काय का निर्माण हो जाएगा, मिशेल कोलाइडल सॉल्यूशन का निर्माण हो जाएगा। अब वाटर के अंदर बहुत सारी मिशेल बन चुकी हैं, वाटर के अंदर बहुत सारी मिशेल बन चुकी हैं। अब जैसे ही कपड़े को तेज़ी से पानी के अंदर चलाया जाता है तो ये मिशेल क्या हो जाती हैं, टूट जाती हैं, और धूल मिट्टी या चिकनाई सूप की प्रेजेंस में पानी में घुलकर इमल्सन बना लेती है, पायस बना लेती है, और वो पायस रूपी कोलाइडल सॉल्यूशन पानी के साथ बहकर क्या हो जाता है, दूर हो जाता है। हमें पता है कि धूल मिट्टी चिकनाई केवल पानी से दूर नहीं हो सकती, लेकिन साबुन की प्रेजेंस में वही धूल मिट्टी गंदगी पानी के साथ मिलकर इमल्सन पायस बना लेती है और गंदगी पानी के साथ बहकर क्या हो जाती है, दूर हो जाती है। तो इस तरह से आपने देखा कि जो कोलाइडल सॉल्यूशन होते हैं वो डिस्पर्स्ड फेज की पार्टिकल्स की साइज पर तीन तरह के थे, मल्टीमॉलिकुलर, मैक्रोमोलिकुलर और मिशेल। मल्टीमॉलिकुलर्स क्या थे कि एक पार्टिकल छोटे-छोटे बहुत सारे पार्टिकल से मिलकर बना था और कोलाइडल पार्टिकल की रेंज में आ गया था। मैक्रोमोलिकुलर में क्या था कि जो पार्टिकल था वो उसकी खुद की रेंज वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर में थी। और मिशेल में क्या हो रहा था कि जब कम कंसंट्रेशन था डिस्पर्स्ड फेज का तो, तो वो इलेक्ट्रोलाइट की तरह बिहेव कर रहा था, लेकिन जब कंसंट्रेशन बढ़ गया था तो उन्हीं इलेक्ट्रोलाइट्स पार्टिकल्स ने आपस में मिलकर मिशेल का फॉर्मेशन कर लिया था।
तो मुझे लगता है कि आज के इस लेक्चर में आपको मल्टीमॉलिकुलर, मैक्रोमोलिकुलर और मिशेल कोलाइडल सॉल्यूशन के बारे में सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जितने भी वैकल्पिक प्रश्न तैयार हो रहे हैं उन वैकल्पिक प्रश्नों को तैयार करें। अगले वीडियो में आपसे शीघ्र ही मुलाकात होगी। Thank you very much.